नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में पीडीएस सशक्तिकरण पखवाड़ा शुरू, जरूरतमंद लाभुकों का बनेगा नया राशन कार्ड। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आदेश के बाद Jharkhand में अन्न के अधिकार से वंचित जरूरतमंद लाभुकों को राशन कार्ड उपलब्ध कराने की गति में तेजी आई है। इसके लिए पीडीएस सशक्तिकरण पखवाड़ा का आयोजन राज्य भर में एक से चौदह फरवरी 2023 तक किया गया है। इसके तहत राशन कार्ड में आधार सुधार संबंधी कार्य, एक व्यक्ति का कई राशन कार्ड में दर्ज नाम को हटाने की कार्रवाई, राशन कार्ड में मृत व्यक्तियों का नाम हटाने, अपवाद पंजी से खाद्यान्न प्राप्त करने वाले लाभुकों को चिन्हितीकरण की कार्रवाई, डुप्लीकेट आधार संख्या का सत्यापन, पिछले छः महीने या अधिक समय से खाद्यान्न उठाव नहीं करने वाले लाभुकों का भौतिक सत्यापन, दाल भात केंद्र के लाभुकों को दाल भात ऐप के माध्यम से भोजन और ऑफलाइन डीलर को ऑनलाइन में परिवर्तन करने की कार्रवाई की जा रही है। मुख्यमंत्री के आदेश पर न सिर्फ पीडीएस सशक्तिकरण पखवाड़ा का आयोजन किया जा रहा है, बल्कि आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना अंतर्गत आच्छादित लाभुकों के ई केवाईसी के माध्यम से तेजी से निःशुल्क आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए निर्देश किया गया है। Jharkhand में सर्द हवा आने से ठंड बढ़ गई है। सर्द हवा चलने से राजधानी समेत राज्य के कई हिस्सों में न्यूनतम तापमान सामान्य से नीचे आ गया है। पिछले 24 घंटे के दौरान न्यूनतम तापमान तीन से छह डिग्री तक नीचे गिर गया। इससे सुबह में कनकनी ने लोगों को परेशान किया है। बता दें, राज्य में खूंटी सबसे ठंडा शहर रहा। यहाँ न्यूनतम तापमान चार पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस रहा है। यहाँ पिछले दिनों न्यूनतम तापमान ग्यारह डिग्री दर्ज किया गया था। राज्य के विभिन्न हिस्सों में भी ठंड बढ़ी है। राजधानी में भी न्यूनतम तापमान दस पॉइंट चार डिग्री चल रहा है। मेदिनीनगर का न्यूनतम तापमान दस पॉइंट सात और देवघर का दस पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस रहा। पूर्वानुमान के मुताबिक अब सर्द हवा कमजोर पड़ेगी और सर्दी से राहत मिलेगी। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर से आ रही हवा के कारण पूरे राज्य पर इसका असर पड़ा है। स्कूल नहीं आने वाले बच्चे नहीं दे पाएंगे परीक्षा। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में स्कूल नहीं आ रहे बच्चों को परीक्षा से वंचित किया जाएगा। राज्य के सरकारी स्कूलों में बच्चों की कम हो रही उपस्थिति पर स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने नाराजगी जताई है। शिक्षा विभाग ने सभी जिलों को निर्देश दिया है कि बच्चों की उपस्थिति बढ़ाए, अन्यथा परीक्षा में शामिल होने नहीं दिया जाए। शिक्षा सचिव के रवि कुमार ने निर्देश दिया है कि धनबाद, पलामू, कोडरमा, गोड्डा, गिरिडीह, गुमला में स्कूली बच्चों की उपस्थिति तीस फीसदी से भी नीचे है। धनबाद में पिछले महीने इक्कीस फीसदी बच्चे ही स्कूल आ रहे थे, जो चिंता का विषय है। ऐसी स्थिति में Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से परीक्षा में शामिल होने के लिए निर्धारित उपस्थिति का जो प्रतिशत निर्धारित है उसका पालन हो।
रघुवर दास ने सरकार को दी चुनौती, कल से ही उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान और 27 प्रतिशत आरक्षण लागू करे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जब कोल्हान यात्रा पर आए थे तो उन्होंने कहा था कि सरकार जो चाहेगी वही करेगी, लेकिन अब आप संविधान की बात करते हैं तो आपको यह भी पता होनी चाहिए कि संविधान की सातवीं अनुसूची में सरकार को यह अधिकार है। जब आपके पास अधिकार है तो मामले को उलझा कर झारखंडी युवाओं को नौकरी से वंचित क्यों कर रहे हैं? उक्त बातें पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने गुरुवार को जमशेदपुर में प्रेस वार्ता के दौरान कही। रघुवर दास ने हेमंत सोरेन पर हमला करते हुए कहा है कि अगर आपका बनाया गया कानून सही है तो मैं उन्हें यह चुनौती देता हूँ कि कल से ही उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान और 27 प्रतिशत आरक्षण लागू करे। उन्होंने आगे कहा है कि अगर इसके बाद कोई कानूनी पचड़ा होता है तो राज्य के बेरोजगार युवकों, आदिवासी और पिछड़े युवकों के लिए करोड़ों रुपए का वकील रखिए और कानूनी लड़ाई लड़िए। Jharkhand के किसानों की आय में तीस पॉइंट सात प्रतिशत की गिरावट। किसानों की आय डबल करने की कोशिश के बीच Jharkhand में कृषकों की आय में बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। संसदीय समिति की रिपोर्ट से पता चला है कि किसानों की कमाई तीस पॉइंट सात चार फीसदी तक गिर गई है। संसदीय समिति की छियालीसवीं रिपोर्ट में बताया गया है कि वर्ष 2015-16 से वर्ष 2018-19 के दौरान Jharkhand के किसानों की आय में कमी आई है। Jharkhand एकलौता राज्य नहीं है जहां किसानों की कमाई घटी है। बता दें, मध्य प्रदेश, नागालैंड और उड़ीसा में भी किसानों की आय में कमी दर्ज की गई है। इन चार राज्यों में Jharkhand अव्वल नंबर पर है, यानी Jharkhand के किसानों की आय में सबसे ज़्यादा गिरावट देखी गई है। रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2015-16 से वर्ष 2018-19 के चार साल के कालखंड में किसानों की आय में इक्कीस सौ तिहत्तर रुपये की बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। गुमला, खूंटी और सिमडेगा पुलिस ने बनाई संयुक्त रणनीति। नक्सलियों के खिलाफ गुमला, खूंटी और सिमडेगा पुलिस मिलकर अभियान चलाएगी। इसके लिए तीनों जिला की पुलिस ने रणनीति बनाई है। अभियान को लेकर बसिया प्रखंड कार्यालय के सभागार में अंतर जिला पुलिस पदाधिकारियों की बैठक हुई, जिसमें गुमला, सिमडेगा एवं खूंटी जिले के पुलिस अधीक्षक सहित वरीय पुलिस पदाधिकारियों की उपस्थिति में उग्रवादी गतिविधियों पर प्रभावी तरीके से अंकुश लगाने सहित अन्य कई गंभीर मुद्दों पर चर्चा की गई। चाईबासा में आईईडी की चपेट में आने से तीन जवान घायल। Jharkhand के चाईबासा जिले में एक बार फिर नक्सलियों के द्वारा लगाया गया आईईडी ब्लास्ट हुआ है। गोइलकेरा थाना क्षेत्र के मेरालगढ़ा में हुए इस ब्लास्ट में नक्सल अभियान में लगे तीन जवान घायल हो गए। बता दें, सभी घायल जवानों को एयरलिफ्ट कर Ranchi लाया गया, जहां मेडिका अस्पताल में उनका इलाज किया जा रहा है। पश्चिमी सिंहभूम में नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान से नक्सली बौखलाए हुए हैं। इसी क्रम में उनके द्वारा लगाए गए आईईडी की चपेट में सुरक्षा बल आए हैं, जो घायल हुए। जानकारी के अनुसार सुरक्षा बल गुरुवार सुबह को सर्च अभियान चला रहे थे। इसी दौरान वे नक्सलियों को लगाए गए आईईडी की चपेट में आ गए।
जननी सुरक्षा में राष्ट्रीय औसत से बेहतर Jharkhand. राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति के तहत जननी एवं शिशु सुरक्षा को लेकर भारत सरकार द्वारा तय मानकों को Jharkhand ने आठ वर्ष पहले ही पूरा कर लिया है। Jharkhand ने मातृत्व मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर, नवजात मृत्यु के मामले में सतत विकास लक्ष्य को न सिर्फ तय करने से पहले हासिल कर लिया, बल्कि राष्ट्रीय औसत से भी आगे है। बता दें, एसडीजी के तहत 2030 तक एमएमआर का राष्ट्रीय औसत 90 लाने का लक्ष्य है, जबकि Jharkhand में यह औसत अभी ही इकसठ पहुँच चुका है। वर्तमान में एमएमआर का राष्ट्रीय औसत 112 है, यानी प्रति एक लाख जीवित बच्चों के जन्म पर राष्ट्रीय स्तर पर जहां 112 माताओं की मृत्यु हो जाती है, Jharkhand में इकसठ की मौत हो रही है। अनुबंधित नर्सों के आमरण अनशन का दसवां दिन। एनएचएम की अनुबंधित नर्स और पैरामेडिकल कर्मी पिछले दस दिनों से अनशन पर हैं। कई लोगों की तबीयत भी खराब हो चुकी है, लेकिन उनका आंदोलन जारी है। बता दें, नियमितीकरण मिलने तक ये आंदोलन करते रहेंगे। सेवा नियमितीकरण की मांग को लेकर राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की इक्कीस अनुबंधित नर्स और पैरामेडिकल कर्मी पिछले दस दिनों से आमरण अनशन पर हैं। राजभवन के समक्ष आमरण अनशन पर बैठे इक्कीस स्वास्थ्य कर्मियों में से अब तक सिर्फ आठ अनशन स्थल पर हैं, जबकि तेरह अनशनकारियों को अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। रांची सिविल सर्जन ने आपात स्थिति से निपटने के लिए एक एंबुलेंस और चिकित्सीय सुविधा राजभवन के पास उपलब्ध करा दी है। रांची हिंसा पर मुकदमा चलाने की अनुमति। रांची हिंसा मामले पर डीसी ने संज्ञान लेते हुए आरोपियों पर मुकदमा चलाने की अनुमति दे दी है। रांची के डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने अभियुक्तों के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मुकदमा चलाने को कहा है। धनबाद होकर चल सकती है तीन वंदे भारत एक्सप्रेस। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले देश में सेमी हाई स्पीड ट्रेनों की श्रृंखला शुरू की जाएगी। 15 अगस्त 2023 तक देश के 75 रूटों पर वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने की तैयारी चल रही है। वंदे भारत एक्सप्रेस के इस कड़ी में तीन ट्रेनें धनबाद की भी झोली में आ सकती है। हावड़ा नई दिल्ली एक्सप्रेस और रांची हावड़ा शताब्दी एक्सप्रेस के रूट पर वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने की तैयारी पहले से ही शुरू कर दी गई थी। बुधवार को संसद में पेश बजट में वाराणसी हावड़ा रूट पर भी एक वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने की घोषणा हुई है। Jharkhand की शान महेंद्र सिंह धोनी का नया अवतार। महेंद्र सिंह धोनी रांची ही नहीं, Jharkhand की आन बान और शान है। बता दें, रांची के राजकुमार के नाम से मशहूर कैप्टन कूल को आपने अब तक कई अवतार में देखा होगा। इंडियन प्रीमियर लीग से पहले कैप्टन कूल एम एस धोनी का नया अवतार सामने आया है। इसमें महेंद्र सिंह धोनी एक पुलिस वाला के रूप में दिख रहे हैं। उन्हें ट्रैफिक पुलिस के रूप में देखा जा रहा है। माही का ये फोटो तेजी से सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है।
धनबाद कोयम्बटूर साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन Ranchi के रास्ते चलेगी। Jharkhand के रेल यात्रियों के लिए खुशखबरी है, खासकर उन लोगों के लिए जो दक्षिण भारत जाना चाहते हैं। बता दें, धनबाद से कोयम्बटूर के बीच चलने वाली स्पेशल ट्रेन अब राजधानी Ranchi के रास्ते चलेगी। इसका फायदा यह होगा कि Ranchi के लोग भी अब आसानी से कोयम्बटूर की यात्रा कर पाएंगे। बता दें, दक्षिण पूर्व रेलवे Ranchi मंडल के डीआरएम ने यह जानकारी दी है। दक्षिण पूर्व रेलवे की ओर से कहा गया है कि यात्रियों की सुविधा के लिए धनबाद कोयम्बटूर धनबाद साप्ताहिक एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन अब Ranchi के रास्ते होगा। सरजू राय का दावा, स्वास्थ्य विभाग में 150 करोड़ का घोटाला। विधायक सरजू राय ने स्वास्थ्य विभाग में दवा घोटाला होने की बात कही है। विधायक ने आरोप लगाया है कि निविदा में किसी भी दवा की खरीद के लिए जो न्यूनतम दर आई थी, उसी दवा को केंद्र सरकार की पाँच कंपनियों ने काफ़ी अधिक दर पर खरीदा गया। इससे राज्य सरकार के खजाने को 150 करोड़ से अधिक की चोट पहुंची है। दवा की खरीद अब भी जारी है। 22 अप्रैल 2020 को विभिन्न प्रकार की दवाओं की खरीदी के लिए निविदा निकाली गई। चार फरवरी को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आ रहे देवघर। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह 4 फरवरी 2023 को देवघर आ रहे हैं। उनके कार्यक्रम की तैयारी प्रशासनिक तथा भाजपा के स्तर से पूरी हो चुकी है। गृह मंत्री देवघर एयरपोर्ट पर उतरेंगे। वे सबसे पहले बाबा बैद्यनाथ मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे तथा दोपहर एक बजे जसीडीह इंडस्ट्रियल एरिया में इफको के नैनो यूरिया खाद कारखाना का शिलान्यास व डेढ़ बजे से भाजपा की विजय संकल्प महारैली में शामिल होंगे। कार्यक्रम स्थल पर सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनजर अभी से ही पुलिस की तैनाती कर दी गई है। गुरुवार को दिल्ली से आई सीआरपीएफ की टीम ने कार्यक्रम स्थल को अपने घेरे में ले लिया है। धनबाद अग्निकांड, तीन लोगों की झुलसने और ग्यारह की दम घुटने से मौत। धनबाद के जोड़ा फाटक रोड स्थित आशीर्वाद टावर में मंगलवार 31 जनवरी 2023 की रात हुई अगलगी में चौदह लोगों की मौत मामले में प्रशासनिक स्तर की जांच टीम ने गुरुवार को घटनास्थल की जांच शुरू की है। एफएसएल की टीम लगातार दूसरे दिन भी घटनास्थल पर जांच करती रही और सैंपल लिया। घटना के दिन और समय का सीसीटीवी फुटेज देखने के लिए वहां का डीवीआर जब्त किया गया। इधर जांच को लेकर अपार्टमेंट के दूसरे टावर को तीसरे दिन भी फ्री नहीं किया गया। लोगों को अंदर जाने की अनुमति नहीं है। जेएमएम के Jharkhand दिवस में 1932 खतियान की उठी मांग। कोरोना काल के बाद 2 फरवरी 2023 को प्रमंडल स्तर पर उपराजधानी dumka में Jharkhand मुक्ति मोर्चा का चौवालीसवां Jharkhand दिवस समारोह का आयोजन हुआ। इस मौके पर दिसोम गुरु शिबू सोरेन, मुख्यमंत्री सह झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन समेत पार्टी के कई दिग्गज नेता और कार्यकर्ता शामिल हुए।
इस दौरान उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीयता घोषित करने, उपराजधानी dumka में हाई कोर्ट की खंडपीठ स्थापित करने समेत सैंतालीस सूत्री प्रस्ताव पारित कर सरकार की कार्यसूची में प्राथमिकता में शामिल करने की मांग की गई। सबसे पहले एसपी कॉलेज मैदान से रैली निकाली गई, जिसकी अगुवाई राजमहल सांसद विजय हांसदा, dumka विधायक बसंत सोरेन और लिट्टीपाड़ा विधायक दिनेश बिलिमय मरांडी ने किया। Hemant सरकार पर फिर बरसे जेएमएम विधायक लोबिन। साहेबगंज जिला अंतर्गत बोरियो विधानसभा क्षेत्र के विधायक सह Jharkhand बचाओ मोर्चा के सुप्रीमो लोबिन हेम्ब्रम के नेतृत्व में गुरुवार को भोगनाडीह में एक दिवसीय उपवास रखा गया। एक दिवसीय उपवास कार्यक्रम में शामिल लोगों को संबोधित करते हुए विधायक ने Hemant सरकार की नीति पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि Jharkhand गठन के 22 साल पूरे हो चुके हैं, हम लोग तेईसवें साल में प्रवेश कर गए हैं, लेकिन Jharkhand ने अलग होने पर जो विकास का सपना देखा था वह अब तक अधूरा है। बोरियो विधायक ने लोगों को खतियानी जोहार, हुल जोहार से संबोधित किया। इससे पूर्व लोबिन उपवास स्थल से शरबत एवं अंगूर ग्रहण कर कार्यक्रम स्थल पहुंचे, जहां उनका आदिवासी ढोल नगाड़े के साथ जोरदार स्वागत किया गया। मंच में सिद्धू कान्हू के वंशज रूपचंद्र मुर्मू एवं मंडल मुर्मू साथ दिखे। चक्रधरपुर में बगैर अनुमति के काट डाले 450 सागवान पेड़। पर्यावरण संरक्षण के लिए सरकार करोड़ों रुपए खर्च कर रही है। लाखों की संख्या में हर साल पौधारोपण किया जाता है, उसकी देखभाल के लिए भी सरकार काफ़ी राजस्व खर्च कर रही है। लेकिन पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत चक्रधरपुर के केरा रेंज अंतर्गत पंप रोड स्थित रेती जमीन पर बिना अनुमति के 450 सागवान वृक्षों की कटाई कर दी गई। इसके पीछे तर्क दिया गया है कि जमीन मालिक अंचलाधिकारी के कार्यालय से वृक्ष काटने का आदेश प्राप्त किए हैं, लेकिन अंचलाधिकारी कार्यालय से किसी को वृक्ष काटने की अनुमति नहीं दी गई। इसके बावजूद 450 सागवान के वृक्ष काट डाले गए। इन कटे वृक्षों की नीलामी के लिए Jharkhand वन विकास निगम अंतर्गत चक्रधरपुर रेंज के चेलाबेड़ा डिपो में रखा गया है, जिसकी नीलामी के लिए तिथि भी तय कर दी गई है। आगामी तेरह फरवरी को इन कटे वृक्षों की नीलामी होगी। बूढ़ा पहाड़ में नक्सलियों का मिला अत्याधुनिक हथियार। छत्तीसगढ़, गढ़वा और लातेहार जिले के क्षेत्र में फैले बूढ़ा पहाड़ पर पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस को नक्सली अभियान में चार अत्याधुनिक हथियार बरामद हुए हैं, जिसमें पाँच पॉइंट पाँच छः एम एम का एक एल एम जी, दो एस एल आर और पाँच पॉइंट पाँच छः एम एम का एक इंसास राइफल शामिल है, जबकि एल एम जी का चार मैगजीन, इंसास राइफल का तीन मैगजीन, एस एल आर का छः मैगजीन, चार विस्फोटक और चार सौ सत्तर गोली बरामद हुआ है।
पुलिस के हाथ लगा बाबूलाल मरांडी के बेटे का हत्यारा। चिलखारी नरसंहार का नामजद नक्सली कोल्हा यादव पंद्रह साल बाद पुलिस के हाथ लगा है और एसएसबी की टीम ने उसे चरका पत्थर थाना क्षेत्र अंतर्गत बिशुनपुरा गाँव से गिरफ्तार किया है। गुप्त सूचना के आधार पर चरका पत्थर एसएसबी सोलहवीं वाहिनी सी समवाय के अलावे चरका पत्थर और भेलवा घाटी थाना के पुलिस के द्वारा अभियान चलाया गया तथा नक्सली कोल्हा यादव के घर पर छापेमारी कर उसे गिरफ्तार किया। गिरफ्तार के बाद पुलिस उसे चरका पत्थर थाना से भेलवा घाटी थाना ले गई, जहां पूछताछ के बाद उसे जेल भेज दिया गया। सरायकेला सदर हॉस्पिटल के दूसरे तले से मरीज ने कूदकर दी जान। सरायकेला सदर अस्पताल के दूसरे तले से एक मरीज ने कूदकर जान दे दी है। बताया गया है कि 30 जनवरी 2023 को मरीज को कमजोर एवं अन्य बीमारी होने के कारण सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया था, लेकिन गुरुवार की सुबह उसने सुसाइड कर लिया। मृतक की पहचान गम्हरिया के श्रीरामपुर गांव निवासी पचपन वर्षीय महावीर मरांडी के रूप में हुई है। इधर थाना प्रभारी नीतीश कुमार ने बताया है कि केस दर्ज कर मामले की छानबीन की जा रही है। कोर्ट के आदेश के बाद भी केंद्रीय कारा के सीसीटीवी का डेटा निकालना ईडी के लिए आसान नहीं। Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा के सीसीटीवी फुटेज से ईडी को बहुत कुछ हाथ लगने की उम्मीद नहीं है। अगर उच्च न्यायालय का फैसला ईडी के पक्ष में आ भी गया तो सीसीटीवी फुटेज का डेटा निकालना आसान नहीं होगा। जानकारी के मुताबिक केंद्रीय कारा का सीसीटीवी फुटेज एक महीने तक ही स्टोर हो पाता है, इसके बाद वह स्वतः मिट जाता है। जबकि ईडी बीते साल सितंबर महीने से ही सीसीटीवी फुटेज की मांग करती रही है। लड़कियों से छेड़खानी करने वाले मनचलों की खैर नहीं। जोनल आईजी पंकज कंबोज ने कहा है कि छेड़खानी जैसे मामले में अगर आरोपी के विरुद्ध आरोप पत्र दाखिल हो चुका है और आरोपी मामले में दो तीन बार जेल जा चुका है तो ऐसे लोगों का नाम गुंडा पंजी में शामिल करे। ऐसे आरोपियों पर धारा 109, 107 के तहत कार्रवाई करे और जेल भेजे। इस तरह के लंबित मामलों पर सुपरविजन जल्द से जल्द करे। सभी अधिकारी अपने अपने थाना क्षेत्र के निरीक्षण का कार्य शीघ्र पूरा करें, रिपोर्ट मुख्यालय को भेजे। जेएसएससी के सामने प्रदर्शन। Jharkhand में 2016 से चल रहे हाई स्कूल शिक्षक की नियुक्ति सरकार के लिए गले की हड्डी बन गई है। बता दें, सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को 15 मार्च तक नियुक्ति प्रक्रिया पूरी कर लेनी है। इन सब के बीच Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा 25 जनवरी को पूर्व में दो बार काउंसलिंग के दौरान अनुपस्थित रहे अभ्यर्थियों को एक बार फिर मौका दिए जाने के निर्णय का विरोध शुरू हो गया। इसको लेकर Ranchi में प्रदर्शन कर रहे अभ्यर्थियों ने Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के सामने प्रदर्शन किया।
जेएसएससी के इस निर्णय के विरोध में परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों ने आयोग के कार्यालय का घेराव किया। राज्य के विभिन्न जिलों से आए सैकड़ों अभ्यर्थियों ने जेएसएससी पर इस नियुक्ति में गड़बड़ी करने का आशंका जताते हुए पूर्व में काउंसलिंग के दौरान अनुपस्थित रहे अभ्यर्थियों को मौका नहीं देने की मांग कर रहे थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.